गाइस, आज की वीडियो में मैं एक और प्रोडक्ट manipulation पोस्ट बनाने वाला हूँ जो कि दिखने में कुछ ऐसी लगेगी। अब कई लोगों को लगता है कि manipulation पोस्ट बनाना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जितना मुश्किल ये दिखता है उससे कहीं ज़्यादा ये ईजी है बनाना। बस हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। सो, कौन सी है ये चीज़ें, आइए देखते हैं। सो, आज की वीडियो में मैं इस प्रोडक्ट को यूज़ करने वाला हूँ और इस पोस्ट के लिए मुझे जिन इमेजेस की ज़रूरत पड़ने वाली है वो सब मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखी है। आपको ये सब गूगल पे मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो या फिर इसका पीएसडी फाइल भी आप मुझसे मांग सकते हो। तो सबसे पहले मैं इस इमेज को ले आता हूँ और यहाँ पे इसको रख देते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट को हम इसके ऊपर ले आते हैं एंड थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं। ठीक है, और इन दोनों को पकड़ के मैं अलाइन कर दूंगा सेंटर लाइन। तो ये हमने सेट कर लिया है, बट अभी भी आप देखोगे तो यहाँ पे वाइट वाइट सा इसका रिफ्लेक्शन आ रहा है और अभी ये ऐसा लग रहा है कि अलग से इसके ऊपर रखा हुआ है। ठीक है, मैच नहीं कर रहा। और manipulation पोस्ट में सबसे पहले आपको यही ध्यान रखना है कि प्रोडक्ट ऐसा रखना, ऐसा रखो कि वो मैच करता हुआ दिखे, चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड के ऊपर रख रहे हो उसके हिसाब से मैच करता हुआ रखना चाहिए और उसके लिए आपको शेडो का बहुत ध्यान रखना है। ठीक है, तो पहले मैं इसको ठीक कर देता हूँ। उसके लिए मैं इसकी कंट्रोल जे से कॉपी कर लूँगा एंड जो नीचे वाली लेयर है इसको मैं इसका ब्लेंडिंग मोड में कर दूँगा डार्कन कलर। ठीक है, या फिर इसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। उसके बाद जो ऊपर वाली लेयर है हमारी, इस पर हम मास्क अप्लाई करेंगे और ब्रश टूल लेके इसका जो इसकी हार्डनेस थोड़ी सी कम कर देते हैं ज़ीरो पे, और उसके बाद यहाँ से हम इसको हटा देंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, अब ये थोड़ा लग रहा है कि हाँ इसके ऊपर रखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, अभी ये ठीक है इसके ऊपर रखा हुआ है, लेकिन आप देखोगे तो ये घासें ना है। अब घासों के ऊपर ये ऐसा लग रहा है कि इसको दबा रखा है, लेकिन हमें थोड़ी बहुत यहाँ पे घासें भी दिखानी है। ठीक है, तो उसके लिए मैं एक और पीएनजी यूज़ करने वाला हूँ और इसको मैं साइज छोटा करके यहाँ पे एडजस्ट कर लूँगा एंड इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो मैं चेंज कर दूँगा। जहाँ पे भी सही लगे आप वहाँ पे देख लीजिएगा। और मुझे ये लग रहा है ये ठीक है, लाइटर कलर सही है। थोड़ा सा इसका साइज हम छोटा कर लेते हैं। उसके बाद इसकी कॉपी लेके यहाँ पे लगा देंगे एंड इसकी एक और कॉपी ले लेंगे, वो हम यहाँ रख देंगे।
ठीक है, तो अब थोड़ा ये हमारा प्रोडक्ट ठीक लग रहा है। उसके बाद हमें यहाँ पे एक बैकग्राउंड ऐड करना है। तो बैकग्राउंड के लिए मैं इस इमेज को यूज़ करने वाला हूँ। इसको सबसे पीले पीछे ले जाते हैं और इसका जो साइज़ है थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे मास्क अप्लाई करेंगे। अब हमें क्या करना है, इस इमेज को सिलेक्ट करना है लेयर को और यहाँ पे मास्क लगाना है। उसके बाद हमें ग्रेडियंट मास्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो बेसिक है इस पे फर्स्ट वाले पे क्लिक कर लेंगे और अब इसमें हम एक मास्क अप्लाई कर देंगे, लीनियर मास्क, कुछ इस तरीके से। ये ठीक है। अब ये जो प्रोडक्ट है ना कुछ ज़्यादा ही हाईलाइट हो रखा है, मतलब कहाँ से शेडो आ रही है कहाँ पे लाइट आ रही है कुछ समझ नहीं आ रहा। तो पहले इसमें हमें शेडो वगैरह ऐड करनी पड़ेगी, लाइट ऐड करनी पड़ेगी। तो उसके लिए क्या करना है, सिंपली पहले तो मैं इसको थोड़ा सा इसमें ब्राइटनेस इसकी कम कर देता हूँ। ठीक है, अब क्या करना है, एडजस्टमेंट लेयर पे जाना है, ब्राइटनेस पे जाना है एंड इसकी जो ब्राइटनेस है वो कम कर देंगे, ये ठीक है। एंड इसको हम कर देंगे ऑल्ट के साथ, अगर आप क्लिक करोगे तो ये क्लिप इन मास्क हो जाएगा इस प्रोडक्ट वाली लेयर पे। एंड उसके बाद कंट्रोल आई हम प्रेस करेंगे तो ये इन्वर्स हो जाएगा। अब हमें ब्रश टूल लेना है और ये जो वाइट वाला जो कलर है इसको हम फोरग्राउंड कर देंगे। और उसके बाद जहाँ पे भी मास्क हम जहाँ पे भी हमारे को शेडो रखनी है, जहाँ पे समझ लीजिए जैसे ऊपर से शेडो आ रही है, ऊपर की तरफ से सनलाइट आ रही है, तो शेडो नीचे की तरफ हमें भी इसके बनेगी। ठीक है, तो मैं यहाँ की तरफ थोड़ी सी इसमें शेडो ऐड करने वाला हूँ, ये ठीक है। यहाँ पे भी थोड़ी सी शेडो, क्योंकि इसकी रिफ्लेक्शन भी ये देगा तो यहाँ पे भी शेडो होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद हमें इस मास्क वाले ऑप्शन पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पे इसका जो फेदर है वो थोड़ा सा हम बढ़ा देंगे। ठीक है, तो अब इसमें हमने शेडो ऐड कर दी है। अब एक बार हमें ये जो प्रोडक्ट वाली लेयर थी हमें इस पर एक बार हल्का सा कर्व ऐड करना है। ठीक है, अब ये थोड़ा सही लग रहा है। लेकिन अब अगर घासों में देखोगे इस वाले इमेज पे तो लाइट इसकी बीच में आ रही है, साइड और साइड में, दोनों साइड में ये शेडो आ रही है, जबकि हमारी शेडो इस साइड में आनी चाहिए। तो उसके लिए भी हमें सेम यही करना है, ब्राइटनेस पे जाना है और इसकी ब्राइटनेस भी कम कर देनी है और फिर से इसको हम ऑल्ट के साथ क्लिक कर देंगे, क्लिपिंग मास्क हो जाएगा और कंट्रोल आई प्रेस करेंगे। उसके बाद ब्रश टूल लेंगे और अब इसकी भी हम यहाँ पे शेडो कर देंगे। यहाँ पे भी शेडो होनी चाहिए थोड़ी सी, ठीक है, अब ये थोड़ा सही लग रहा है। इसमें भी हम वही करेंगे, इसका फेदर थोड़ा सा हम बढ़ा देंगे। तो अब हमारी इमेज जो है अच्छे से सेट हो गई है। अब थोड़ी बहुत और चीज़ें इसमें ऐड करनी है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आ, इसमें थोड़ी झाड़ियाँ सी ऐड कर दूँगा। इसको मैं पीछे ले जाऊँगा इस इमेज के सबसे, ठीक है, और यहाँ पे इसको हम ऐड कर लेंगे। ठीक है, इसी की मैं कंट्रोल जैसे कॉपी कर लूँगा और इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप करके यहाँ ले जाऊँगा। आई थिंक वापस कर देते हैं, ये ठीक है। ठीक है, ये भी ओके है। अब हमें एक और इमेज यहाँ पे लेके आनी है। इसको मैं छोटा कर देता हूँ और यहाँ लगा देता हूँ। एंड इसके ऊपर से ये जो लिखा हुआ टेक्स्ट इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और उसके बाद ये ठीक है। इसका जो ये जो नीचे वाला जो इमेज है इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। अब हमें यहाँ पे एक सनलाइट ऐड करनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इस इमेज को ले आता हूँ और ये सारी इमेजेस आपको गूगल पे मिल जाएंगी, आप इजीली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो हम कर देंगे स्क्रीन। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ स्क्रीन कर दूँगा और उसके बाद इसको मैं इधर सेट कर दूँगा। ठीक है, एक और कंट्रोल जैसे इसकी कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे भी थोड़ी सी लाइट आनी चाहिए। ठीक है, यहाँ सेट कर देंगे। अब हमें क्या करना है, कुछ और चीज़ें यहाँ पे ऐड करनी है। तो मैं इन दोनों को ले आता हूँ और यहाँ पे ले आऊँगा कुछ इस तरीके से। ये ठीक है। और ये जो बैकग्राउंड है काफ़ी लाइट लग रहा है, इसको थोड़ा सा डार्क करना पड़ेगा। तो मैं बैकग्राउंड पे जाऊँगा और इमेज पे जाके एडजस्टमेंट पे जाके इसमें हल्के सा कर्व ऐड कर दूँगा और इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कर दूँगा। ठीक है, फिर से इसको लॉक कर देते हैं। अब हम कुछ यहाँ पे बर्ड्स की पीएनजी ले आएंगे और यहाँ पे इसको हम ऐसे कर देंगे, रख देंगे, ठीक है। तो डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया है, बट अभी भी ये बैकग्राउंड से मैच नहीं हो रहा, यानी कि ये अलग कलर दिखा रहा है और ये कुछ अलग सा कलर दिख रहा है, एकदम से ये दोनों आपस में मैच नहीं कर रहे। और मैनिपुलेशन में सेकंड चीज़ यही है कि प्रॉपर कलर हमें मैच रखना, कलर करेक्शन हमें बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। एंड इसके लिए मुझे क्या करना है, सिंपली मैं एडजस्टमेंट लेयर पे जाऊंगा और यहाँ पे कलर लुकअप पे जाके क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे इस ऑप्शन पे जाके देखूँगा कहाँ कलर मैच हो रहा है। कोई से भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये देखते कहाँ सही लग रहा है, ये ये ठीक है। और उसके बाद इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो हम हल्का सा चेंज कर लेंगे, वो देखेंगे कहाँ से लग रहा है। कलर पे कर देंगे क्लिक इसे हम, और उसके बाद इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर देंगे। तो अब ये हमारा प्रोडक्ट थोड़ा मैच हो गया बैकग्राउंड से अच्छे से। अब इसमें हमें कंटेंट ऐड करना है, कंटेंट और बाकी सब चीज़ें डिटेल्स वगैरह जो भी आप ऐड करना चाहते हो वो कर दो। सो, जब ये पूरा हो जाएगा तो ये डिज़ाइन कुछ ऐसा दिखेगा। सो, ये थी आज की वीडियो जो कि I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। एंड इसकी पीएचडी फाइल भी आप मुझसे Instagram पे मांग सकते हो। सो, मिलते हैं नेक्स्ट डिज़ाइन में, तब तक के लिए बी ग्राफिक गो ग्राफिक।